और जब आई उपे इस ये वेरा पर मिल लिखेंगे ये एक बेसिक इस्टेक्चर है वेरा पर मिल की जिसके इंदर मितोक्सी ग्रूप लगा हुआ है आइसोप्रोपाइल ग्रूप है ठीक है इसके सब पार्ट करते हैं कुछ ऐसे अब इसमें जो फिनोक्सी थाइल ग्रूप है जो ये ग्रूप है इसके लिए 1,2,3,4,3,4 पर ये मितोक्सी ग्रूप लगा हुआ है पहले इसकी नम्बरिंग करते हैं और ये 1,2,3,4,5 और ये 1,2 इथाइल ग्रूप के लिए ठीक है अब हम नाम लिखते हैं इसका टू पोजीशन पे टू पोजीशन पे टू पोजीशन पे ट्री और फोर फिनाइल ग्रूप के लिए लिखेंगे वन,2,3,4,5,5,2 ये ग्रूप हो गया त्री,4,2,1,4,2,1,4,1,2,4,1,1,1,2,1 ये अधाइल एमिद्ध पोजीशन पे ये फिफ्ट पोजीशन पर मिद्ध पो जीशन पे इसके बाद ग्रूप ता ऐसा ये है तू पोजीशन इसकी इसकी तू पोजीशन पे 3-4-dimethoxyphenyl group यह isopropyl group है जो दो नंबर पर लगा हुआ तो 2 isopropyl और यह पूरी जो structure है यह इसका नाम है pentanitrile या varonitrile तो हम इसका नाम लिएते हैं varonitrile valerionitrile group यह nitrile N की वज़े से बना हुआ है या pentanitrile group भी बोलते हैं इसको तो यह पूरा iopc नाम इसका बन चुका है जिसका है 5234-dimethoxyphenyl ethyl methyl amino 234-dimethoxyphenyl 2 isopropyl valerionitrile जो की वेराप्ता मिल की ड्रेप के लिए iopc में यह एक antihypertensive drug है